यश्रस्वी जैसवाल इंग्लैंड के खिलाब कुछ अलग ही ले में दिख रहे हैं भारत इंग्लैंड के बीच पांच मैचों की टेस्ट सुरिस खेली जा रही है जिसके तीन मुकाबले हो चुके हैं और जैसवाल दो दोहरे शरतक भी जड़ चुके हैं अब जैसवाल राच्ची में खेलने वाले सरीज के चौथे टेस्ट में वो रिकोड अपने नाम कर लेंगे जिसे विराट को ली एक सुतीर टेस्ट खेलने के बाद भी हासिल नहीं कर सकें बता दे कि जैसवाल ने राजकोट में खेली के तीसरे टेस्ट की दूसरी पारी में 240 रन बनाए थे जिसमें उन्होंने 12 छक्के लगाए थे इन छक्कों के साथ जैसवाल ने अपने छूटी से टेस्ट करियर में 25 छक्के पूरे कर लिये जैसवाल ने अब तक सिर्फ साथ टेस्ट खेले हैं जिसमें उन्होंने 25 छक्के लगा लिये हैं जबकि 113 टेस्ट खेल चुके विराट कोहली ने अब तक सिर्फ 26 छक्के ही लगाये हैं यानि अब जैसवाल कोहली से टेस्ट छकों के मामने में सिर्फ एक छक्का पीछे है राची में खेली जाने वाले चोथे टेस्ट अगर जैसवाल दो छक्का लगा देते हैं तो वो सिर्फ आठवे टेस्ट में विराट कोहली से ज्यादा छक्के लगा देंगे 113 टेस्ट के बाद कोहली के नाम 26 चक्के दर्ज है जबकि जैसवाल सिर्फ 8 टेस्ट मैच में 27 चक्के लगा कर उन्हें असानी से पीछे छोड़ सकते हैं अब देखना दिलचस्प होगा कि क्या जैसवाल अपने करियर के आठवे टेस्ट में कोहली के 113 टेस्ट का रिकोर्ड तोड़ पाएगा या नहीं कौर्टलाबेग इंग्लैन के खिलाब जारी टेस्ट सिर्फ में जैसा लगाता दोर दहरी शर्ट तक जड़ चुके हैं विशाखा पटनम में खेले गया स्रीज के दूसरे टेस्ट की पहली पारी में जैसवाल ने 209 रन बनाये थे इसके बाद राजकोट में खेले गये तीसरे टेस्ट में भारत की दूसरी पारी में भारती ओपनर ने 214 रन स्कोर किये थे बता दे जैसवाल अब तक अपने टेस्ट करें में 7 मुकाबले खेल चुके हैं जशिश्वी ने जुलाई 2023 में वेस्टेंजिस के खिलाब खेली मुकाबले के जरिये टेस्ट डेव्यू किया थे वही अब तक खेले गए 7 मैचों की 13 पारियों में बैटिंग करते हुए उन्होंने 71.75 की ओसत से 861 रन बना लिये हैं इस दोरान वे 3 शर्तक और 2 अर्द्र शर्तक लगाए हैं